हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है ज्ञान अरीना में। मैं हूं निशांत गुप्ता। दोस्तों, हम अभी तक डेप्थ इन स्विफ्ट में हमने स्टार्ट कर दिया था आपका टेक्स्ट, ठीक है। अब दोस्तों टेक्स्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम बात करते हैं एस एफ सिंबल्स इमेजेस की। अब ये क्या है, ठीक है। एस एफ सिंबल आपकी एप्लीकेशन है, ठीक है। अभी जो दोस्तों W W D C two thousand nineteen हुआ था तो उसमें यह इसको इंट्रोड्यूस किया था आपका एप्पल्स ने, ठीक है, कि क्या है ये, ये आपका high level configured vector images हैं, ठीक है, जो कि हम अपनी एप्लीकेशन में यूज़ कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे SwiftUI में जैसे आप सिस्टम इमेजेस के जैसे आप यहाँ पे नाम देख रहे हैं square dot and dot arrow dot app. अभी जैसे ही मैं आपको दिखा रहा था कि सिस्टम नेम आपका आ जाता है इमेज के अंदर, स्टार्टिंग में जो आपका इंट्रो इमेजेस था, ठीक है, तो वहाँ पे दोस्तों आपका क्या है, ये आपका एस एफ इमेजेस यूज़ होती हैं। बहुत ज़्यादा इमेजेस हैं दोस्तों, जो आप यूज़ करना चाहो आप इजीली उनको यूज़ कर सकते हो, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं सनसेट के लिए, सन के लिए, या आपको डिवाइसेस चाहिए, ठीक है। तो कोई भी दोस्तों टीवी आप लिखोगे सीधे सिस्टम फाइल में तो आपका ये इमेजेस आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है दोस्तों, एस एफ सिंबल्स इमेजेस को यूज़ करना है, जो कि आपकी क्या है, वेक्टर आइकन्स कह सकते हैं, ठीक है, जो कि हाईली कॉन्फ़िगर्ड है। That means जैसा चाहो इसको आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो, इनके आइकन साइज, ठीक है, कलर, बैकग्राउंड कलर जो भी आप चेंज करो दोस्तों, ये आपका पिक्सल भी इनका क्या होगा, फटेगा नहीं, ठीक है। तो इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ हाईली कॉन्फ़िगर्ड वेक्टर इमेजेस है आपकी है, ठीक है, जो अभी 2019 में लॉन्च हुई हैं या उन्होंने हमें दिया है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ क्या करते हैं, यहाँ हम यूज़ करेंगे इमेज। इमेज में आता है दोस्तों इनको यूज़ करने के लिए सिस्टम नेम। अब यहाँ जो नेम दे दोगे वो इमेज आपकी यहाँ पे शो हो जाएगी। लेट्स मैं दे देता हूँ क्लाउड डॉट रेन, ठीक है। तो देखिए छोटी सी आपकी cloud dot rain, that means एक आपका बादल आ गया, बूंदे पड़ रही हैं, ठीक है। तो क्लाउड डॉट रेन आ गई, ठीक है। इसमें आप दोस्तों अगर मैं इसका फॉन्ट देता हूँ, फॉन्ट दोस्तों जो आपको इसमें यूज़ करना है, सिस्टम, कस्टम, जैसा भी आपको यूज़ करना है आप यूज़ ईजिली कर सकते हैं, ठीक है। सिस्टम साइज ले लेते हैं, जैसे आप 100 करेंगे देखिए आपकी इमेज क्या होगी दोस्तों, बड़ी होगी, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे आप कस्टम फॉन्ट भी ले सकते हो, जैसा आप चेंज करना चाहो। मैं आपको पहले एक करके भी दिखा देता हूँ, ठीक है, क्योंकि हम डिटेल में जा रहे हैं तो आपको कोई भी चीज़ छोड़ेंगे नहीं। कस्टम नेम आपको जो भी आपने सिस्टम में अभी इंस्टॉल किया है वो फॉन्ट का नेम आ जाएगा, उस पर साइज़ आपको क्या रखना है वो आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे 1000 अगर मैं कर दूँ, देखिए आपका कितना बड़ा हो गया, जरा सा ही पिक्सल इसका नहीं फटा दोस्तों, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे अभी दोस्तों, सिस्टम साइज हंड्रेड लेट्स, ठीक है। और इसका फोरग्राउंड कलर मैं दे देता हूँ दोस्तों, ठीक है। यहाँ फोरग्राउंड कलर हम दे देते हैं डॉट ब्लू, ठीक है। और दोस्तों देखिए कितना इजी रहेगा, मैं यहाँ पे अगर फिल कर दूँ, हर आइकन का अपना फिल रहता है, ठीक है, आपका सिस्टम नेम है, that means SF symbols में मैंने फिल किया तो ये आपका फिल हो गया दोस्तों, ठीक है। आपको यहाँ पे कुछ और चेंज करना है, रेन की जगह स्नो करना है, स्नो, ठीक है। तो देखिए आपका ये आइकन यहाँ पे चेंज हो गया। तो जैसा चाहें दोस्तों आप वैसा कर सकते हैं, it's only depend on you, ठीक है। अब दोस्तों आपने यहाँ पे ये कर दिया, अब मैं अगर चाहूँ तो इसको शेडो भी दे सकता हूँ दोस्तों, ठीक है। जैसे कि हमने लास्ट आपका टेक्स्ट में भी यूज़ किया था, शेडो कलर, कलर हम दे देते हैं ग्रे, ठीक है। रेडियस लेट्स जो भी आपका मन कर रहा है फाइव ले लेते हैं, ठीक है। एक्स भी फाइव ले लो, ये जो दोस्तों आपका मन करे आप ले सकते हो। ये देखिए ये थोड़ा वाई में बड़ा कर देता हूँ तो आपको थोड़ा ज़्यादा दिखाई देगा, ठीक है। शेडो आपको दोस्तों दिखाई दे रही है, ये शेडो आ गई है इसकी। कितना ईजी है दोस्तों, आइकन्स को कितना ईजिली आप एक लाइन में इसको आपने क्या किया, शेडो दे दिया बिना किसी प्रॉब्लम के, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों इसको क्या करते हैं, थोड़ी सी पैडिंग दे देते हैं, ठीक है। थोड़ी सी पैडिंग में हंड्रेड कर देते हैं, हाँ, ठीक है। तो ये आपकी क्या आ गई, पैडिंग आ गई, ठीक है। आप चाहो तो इसको दोस्तों सेवेंटी कर दीजिए, ठीक है। और दोस्तों अब देखिएगा मैं क्या करूँगा, यहाँ पे हम करेंगे बैकग्राउंड, ठीक है। बैकग्राउंड में मैं दे देता हूँ यहाँ पे सर्किल। अब देखिएगा दोस्तों ये क्या हो जाएगा, ये आपका कितना प्यारा आइकन यहाँ पे क्रिएट हो गया। सिंपल आपने क्या किया दोस्तों, सर्किल दे दिया। अब दोस्तों एक चीज़ और आती है आपकी यहाँ पे जो आपको अभी तक मैंने बताया नहीं है। अब बैकग्राउंड में डायरेक्टली एक लीनियर ग्रेडियंट का एक आता है आपका, हाँ जी, ठीक है, जिसके अंदर आप ग्रेडियंट डालेंगे, ठीक है। और जो ग्रेडियंट होगा, ये देखिए ग्रेडियंट में इजीली आपको क्या दे रखा है दोस्तों, कलर्स दे रखे हैं, ठीक है। सिंपल आप कलर्स इसमें ऐड कर दीजिए, कलर्स ऑफ एरे, ठीक है। उसमें क्या आ जाएगा, पहला कलर जो आप रखना चाहते हैं डॉट, that means कितने कलर्स का आप यहाँ रखना चाहेंगे ग्रेडियंट, वो डिपेंड करता है। तो यहाँ ले लेता हूँ मैं येलो, ठीक है। इसी में अगर मैं दूसरा कलर आपको दूंगा दोस्तों, यहाँ मैं ले लेता हूँ ऑरेंज, ठीक। यहाँ देखिए मैं क्या करूँ, यहाँ पर्पल ले लेता हूँ, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ स्टार्टिंग पॉइंट में किससे कर दूंगा, टॉप लेफ्ट राइट जहाँ से भी आपको करना है, टॉप लीडिंग, ठीक है। और एंड पॉइंट में क्या कर दूंगा, बॉटम ट्रेलिंग, ठीक है। ये देखिए दोस्तों कितना प्यारा आपका ग्रेडियंट कलर आ गया है यहाँ पे, जो कि आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप कुछ भी कर दीजिए, अगर ब्लैक कर देंगे ठीक है। तो ये देखिए ब्लैक से आपका हो जाएगा। तो जैसा चाहें दोस्तों आप यहाँ पे कन्वर्ट कर सकते हैं ईजिली, ठीक है। और इसको थोड़ा और प्यारा अगर बनाना है दोस्तों तो आप क्या करोगे, सीधे यहाँ पे पैडिंग दे दो, पैडिंग यहाँ ट्वेंटी दे देता हूँ। और अभी देखिएगा यहाँ क्या हो जाएगा थोड़ा अभी, ठीक है। पैडिंग नहीं दोस्तों, corner radius, sorry sorry sorry, थोड़ा सा माइंड में कुछ और चल रहा है, कोई नहीं। कॉर्नर रेडियस आपने कितनी दे दी यहाँ पे, ये देखिए कितना प्यारा आपका आ गया। और थोड़ा सा इसको कर देते हैं ऑरेंज में अगर लेते हैं तो ये देखिए और कितना अच्छा आ गया। तो ये आपका सिंपल एक आइकन मैंने बना दिया बिना किसी प्रॉब्लम के, ठीक है। जैसा आपको आइकन बनाना है दोस्तों आप बना लीजिए, कोई भी इशू नहीं आएगा। कितने प्यारी से आपने ये बना लिया, ठीक है। चलिए दोस्तों ऐसे ही दोस्तों अगले हम आपका लेक्चर लेके आते हैं, ठीक है, इमेजेस पे, जिसमें आपको और ज़्यादा आपको सीखने मिलेगा किस तरह से आप इमेजेस पे वर्क कर सकते हैं डीपली। ये तो मैंने एस एफ इमेजेस का आपको बताया कि आप इस पे कितना आप चीज़ें कर सकते हो, ठीक है। और भी चीज़ें होंगी जो मेरे से मिस आउट हो गई हैं तो वो आप खुद से दोस्तों पढ़िए, क्योंकि आपको भी तो कुछ करना पड़ेगा। सब कुछ अगर मैं ही बताऊंगा तो फिर आप क्या करोगे, हम्म, क्योंकि जब तक आप करके नहीं देखोगे आपको नहीं आएगा दोस्तों, ठीक है। मैं बस चीज़ें बता सकता हूँ ऐसे ऐसे हो सकती हैं, लेकिन प्रैक्टिस आपको ही करनी पड़ेगी फ्रेंड्स, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। Take care.